Hello friend, chess 2.0 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे chess coordinate को याद करने के एक दूसरे तरीके की। आ, हमने एक पहले भी एक तरीका देखा है, ये दूसरा तरीका है। I hope ये वाला तरीका आपको ज़्यादा मदद करे याद करने में। तो फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं फ़ाइल और रैंक को, एक रिवाइज़ कर लेते हैं। जो फाइल होती हैं ऊपर से नीचे इस तरीके से जो हमारे स्क्वायर्स होते हैं उनको हम फाइल कहते हैं, और जो हमारे इस तरह से लेफ़्ट टू राइट जो जा रही हैं उनको हम कहते हैं रैंक। ठीक है, तो हम देखते हैं कि जो हमारे राइट साइड में जो चेस बोर्ड का डायग्राम है उसमें हमने सारे के सारे जो हमारे स्क्वायर्स हैं उनके नाम लिखे हुए हैं, जैसे कि A one, A two, A three, ये सब। और हमारे पास एट बाई एट का ये स्क्वायर है, स्क्वायर ग्रिड है। तो हम क्या करेंगे, इसका जो याद करने के तरीके होते हैं वो हर जो इंसान है उसके लिए अलग-अलग हो सकता है। कोई जो कहानी बना के याद करता है, कोई simple रट के याद करता है, कोई केवल देखता ही है और उसको याद हो जाता है। सबका अलग-अलग तरीका होता है। तो हम जो ये तरीका अपना रहे हैं वो जैसे हम हर बच्चे में जैसे होता है वो अपनाते हैं बचपन में, तो उसमें क्या होता है कि ए बी सी डी जो होता है हम रोज़ उसकी एक प्रैक्टिस करते हैं ए बी सी डी लिखने की और उसको बोलने की, तो वो धीरे धीरे याद होते हैं। इसमें कोई हम कहानी बना ही नहीं सकते, मतलब एक तरीके से देखा जाए तो ए को अगर याद करना है तो उसको एज it is a की तरह याद करना होगा, उसमें हम कहानी कुछ बना नहीं सकते। सेम यही रूल इसमें अप्लाई है। दूसरा जो स्टेप है इसमें वो है कि जो भी जब भी हम कोई काम करते हैं तो पहले हम उससे क्या करते हैं, उसको ब्रेक डाउन कर देते हैं, मतलब उसको छोटे-छोटे जो पार्ट हैं उसको तोड़ देते हैं उस चीज़ में। तो अगर मैं इस ग्रिड को, इस जो चेस बोर्ड का ग्रिड है इसको अगर मैं तोड़ना चाहूँ तो मैं कैसे तोड़ सकता हूँ? तो बेसिकली जो मेरा ये तरीका है इसको हम जो आठ फाइल्स हैं उसमें तोड़ देते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, उस आठ फाइल्स को हर एक दिन याद करने का कोशिश करते हैं। तो अगर हम शुरू करें डे वन से, तो डे वन से सपोज लेफ्ट से चलेंगे तो डे वन में केवल जो हमारा ए वाला जो फाइल है उसको ही याद करेंगे। और हमको ये ध्यान रखना है कि जब हम याद कर रहे होंगे तो हम अपने माइंड में पूरा का पूरा जो बोर्ड है उसको लेके चलेंगे। ये नहीं कि केवल एक ही कॉलम को याद करें तो एक ही कॉलम को रखेंगे। पूरा का पूरा बोर्ड कहने का सेंस ये है कि हमको पता होना चाहिए कि हम इस पूरे बोर्ड का कौन सा सेक्शन याद कर रहे हैं।
तो हमारे जो सबकॉन्शियस माइंड है उसको एक तरीके से पूरा बोर्ड ही याद होगा लास्ट में, एट लास्ट में। तो डे वन में हम क्या करेंगे कि simple A one, A two, A three जो हमारे ये फाइल है उसकी पोजीशन याद कर लेंगे और उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे थोड़ी थोड़ी देर में कि मतलब हम पूरा बोर्ड लेंगे, फिर उसके आप सोचेंगे कि ए फोर कहाँ पे, तो ए फोर जैसे हमको अपने दिमाग से जैसे ए फोर उसको वहाँ पे चले जाएंगे ए फोर इस तरीके से। वैसे ही हम देखेंगे डे टू का भी। जो डे टू है हमारा उसमें बी फाइल होगा, तो हम क्या करेंगे उसमें, उसमें सिंपल वही याद करेंगे कि B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven, B eight ये कहाँ पे। फिर उसके बाद रैंडमली हम कोई भी पिक करेंगे कि बी थ्री कहाँ पे, बी थ्री यहाँ पे। हमको मतलब अपने दिमाग में ये सब करना है। उसके बाद जब हम एक बार इसको याद कर लेंगे फिर करेंगे बी फोर कहाँ पे, यहाँ पे, बी सेवन कहाँ पे, यहाँ पे, बी वन कहाँ पे, नीचे, बी एट कहाँ है, ऊपर, इस तरह से B four, B five, B seven, B six, इस तरह से हम डे टू याद कर लेंगे। तो अब चलते हैं डे थ्री पे। डे थ्री में भी सेम वही स्टेप है। हमको मतलब टाइम देना है अपने दिमाग को याद करने का, जैसे बचपन में करते हैं simply A B C D हम याद करते हैं, तो हमको टाइम देना होता है थोड़ा अपने सबकॉन्शियस माइंड को आ, वो सारी चीज़ें देने के, तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है उस प्रोसेस में। तो इस तरह से फिर सी वन सी टू वही प्रोसेस simple C C file के लिए भी करना है, फिर डे फोर में डी फाइल के लिए भी, इस तरह से ई फाइल के लिए। फिर बीच बीच में हमको क्या करना है, पूरे के पूरे फाइल लेना है कि ए से लेकर मतलब एफ तक। सपोज मतलब पूरा के पूरा याद करने का अगर कोशिश करना है तो उस सब रैंडमली हमको जो बैक वाले हैं उनको भी अपने जो प्रैक्टिस है डेली में उसको इंक्लूड करना होगा। इस तरह से डे सेवन और डे एट। तो ये है हमारी एक याद करने का प्रोसेस। आई होप मेरा जो आइडिया आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा कि मैं क्या करना चाह रहा हूँ इस वाले प्रोसेस में। हम केवल जो बड़ी प्रॉब्लम है उसको एक छोटी प्रॉब्लम में तोड़ देते हैं और उसके बाद हम अपने दिमाग को रेगुलर प्रैक्टिस के बेसिस पे अपने दिमाग को ट्रेन कर देते हैं। तो उसके बाद आपका जो आउटपुट होगा बहुत ही अच्छा होगा अगर आप इसको अच्छे तरीके से फॉलो करेंगे। Thank you.